हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कोई रियायत नहीं है बिजली के बिलो में करेंट प्रभावित हो रहा है वहीं दूसरे तरफ प्रदीश की कॉंग्रेस सरकार मुक बधीर बन कर बैठी है जनता के आकरोश का पारा आसमान पर है ऐसे में सरकार को जगाने के लिए भारती जनता पार्टी ने जन्बल को साथ ल हमारी ने कहा कि राज्य की कॉंग्रेस सरकार और कोरोणा वायरस में कोई विशेश फर्क नहीं है कोरोणा दवे पाओं लोगों की जिंदगी निगल रहा है तो कॉंग्रेस सरे आम जिन लोगों की जिंदगी कोरोणा से गई परिवारों को कोई राहत नहीं दी गई उल्ट कहा कि किसानों से वादा खिलाफी की गई है महिलाओं पर हत्याचार को अब किसी भी सूरत में बरदाश्यत नहीं किया जाएगा सभी को संबोधित करते वे पूर्व ग्रू मंतरी गुलाब चन कटारिया ने कहा कि कॉंग्रेस ने जनता को गुम रहा करके सत्ता की सीडिया ना है वैक्सीन बनवाकर मुफ्त में लगवाना कोई छोटा काम नहीं कारिक्रम में जिले के जन प्रतिनिती संगटन के पद्धिकारी मोर्चा और प्रकोष्ठों के अध्यक्ष आम जंता और बूच स्तर तक के कारिकरता उपस्तित थे कारिक्रम को एक दर्जन से जादा नेता उने संबोधित किया सभा के बाद पैदल मार्च कर दिया कलेक्टर को राजपाल के नाम ग्यापन आम सभा के बाद सांसदिया कुमारी के नेतृत हजारों लोग सभा स्तल से जल चकी किशोर नगर होते हुए कलेक्टरी परिसर में प्रभेश किया जहां कलेक्टर कारेले के बाहर भाजपा कारेकरता और ने जंगी प्रदर्शन के साथ कॉंग्रेस सरकार के खिलाफ आकरोश व्यत्ति किया। तत पस्चात राजिपाल के नाम जिला का लेक्टर को ग्यापन दिया। जागरुक टिवी के राज समन से नरेंदर सेंग खंगारूत के रिपोर्ट।